Yes, we are live now. This is Shivani Singh from Examination Hub discuss करेंगे। सो फ्रेंड, जैसा आप सब जानते हैं कि हम कंटिन्यू प्रिपरेशन कर रहे हैं स्पेशल ctet दिसंबर दो हज़ार चौबीस के एग्जाम्स की। सो, यहाँ पे टुडे जो आज सेशन है वो है special E V S previous year questions paper. बहुत ही बेहतरीन तरीके से पेपर फर्स्ट के लिए बहुत ही बेस्ट यहाँ पे क्वेश्चन पेपर है बाय शिवानी सिंह। मेरे द्वारा ही कंटिन्यू आपको ये सेशन जो है कराया जा रहा है। पार्ट यहाँ पर एटीन है, स्पेशल ctet दिसंबर दो हज़ार चौबीस की हम प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और यहाँ पर जो है हम पंद्रह क्वेश्चन ईवीएस पेडागोगी ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से सॉल्व करेंगे। और हाँ, यहीं पे मैं आपको बता दूं, साथ ही साथ में आपकी ईवीएस एनसीईआरटी की भी क्लासेस मैंने बिल्कुल चलाई हुई है, सो आप कंटिन्यू उनको देखते रहना। चलो क्वेश्चन फर्स्ट देखो स्क्रीन पर। जब पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक अपने बच्चों को चिड़ियाघर लेके जाते हैं तो वह किस उद्देश्य की पूर्ति करना चाहते हैं। देखो जब ईवीएस के क्या है टीचर्स है, ईवीएस जब यहाँ पे पर्यावरण अध्ययन के टीचर्स अपने सभी स्टूडेंट्स को कहाँ पर लेके जाते हैं, चिड़ियाघर लेकर जाते हैं, तो वह किस उद्देश्य की पूर्ति करना चाहते हैं। बच्चों को जानवरों के संरक्षण के प्रति संवेदनशील बनाना। देखो जब हम चिड़ियाघर लेके जा रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ हमें जो है बच्चों को जानवरों के संरक्षण के, यानी कि आपको जानवरों का संरक्षण किस माध्यम से करना है, सिर्फ और सिर्फ यही बेस नहीं होगा। बच्चों को मज़ेदार तरीके से सीखने का मौका देना। देखो यहाँ पर कोई आप उन्हें मज़ेदार या फिर कुछ इंटरेस्ट इस लेवल तक नहीं करा रहे हैं, बल्कि आपका मेन जो रीज़न है वो क्या है ये हमें देखना है। वास्तविक जीवन की परिस्थितियाँ और कक्षा विद्यार्जन के बीच में परस्पर संबंध स्थापित करना, या फिर बच्चों में पशुओं को पालने के कौशल को विकसित। अब भाई देखो बच्चे छोटे छोटे, क्या आप उन्हें पशुओं को पालने के लिए इसलिए जो है यहाँ पर क्षेत्र भ्रमण लेके जा रहे हैं? नहीं भाई, इतने छोटे बच्चे हैं, क्या आप उनसे कार्य कराएंगे? कार्य कराओगे तो धारा ऐसी लगेगी कि तुम जेल से नहीं बाहर निकल के आओगे। तो अभी जो है बच्चों को आप कार्य में नहीं लगाओगे तो ये आ, कैसा डेवलप करा रहे हैं आप, क्या यही टीचर्स हैं आप? नहीं। अब हम ईवीएस में अगर अपने बच्चों को चिड़ियाघर घुमाने लेकर जाते हैं, यानी कि हम भ्रमण पर लेकर जाते हैं, तो सबसे उसका मेन रीज़न क्या है, मेन उद्देश्य क्या है, क्यों लेकर जाते हैं? एक्चुअल में हम उसे उसके वास्तविक जीवन की परिस्थितियाँ और कक्षा विद्यार्जन के बीच में परस्पर संबंध स्थापित करना चाहते हैं, इसलिए सी ऑप्शन क्या होगा, बेटर होगा। और वैसा आप सब जानते हैं कि जब हम बच्चे को उसकी वास्तविक, उसके रियल जीवन से जोड़ने की कोशिश करते हैं और उस माध्यम से हम पढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो आप बताइए ये ऑप्शन हमारे लिए हंड्रेड परसेंट क्या है, श्योर है, हंड्रेड परसेंट बिल्कुल करेक्ट है। बाय the way जो फर्स्ट है यहाँ पे, सेकंड है और जो ये आपका लास्ट वाला है, इसमें देखो पशुओं को पालने के लिए यहाँ पे डेवलप कर रहे हैं स्किल्स, नहीं भाई ये सही नहीं होगा। या फिर सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जानवरों का संरक्षण नहीं, उसकी वास्तविक जीवन, जो अपने वास्तविक जीवन में वो सभी जानवरों को देखता है, पशुओं को देखता है, पक्षियों को देखता है, जीव जंतुओं को देखता है, उनके बेस पर ही उसी माध्यम से उसे जो है यहाँ पर क्षेत्र भ्रमण कराया जाए और यहाँ पर सारी चीज़ों का क्या होगा उसमें, उसके माइंड में डेवलप होगा, सारी स्किल्स यहाँ पे डेवलप होगी, हर एक पॉइंट्स का उसे पता चलेगा, क्योंकि उसकी रियल लाइफ से जोड़कर हम उसे चीज़ें जो है कनेक्टेड कराने की कोशिश कर रहे हैं।
नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है, रमेश अपनी कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में खोजपूर्ण प्रश्न पूछता है, उपयुक्त उद्देश्य विद्यार्थियों के किस कौशल के विकास का नहीं है। यहाँ पर देखो कौन सा यहाँ पर नहीं है ना, वो हमें चूज करना है। एक रमेश है जो कि अपनी कक्षा में, कक्षा फाइव, रमेश एक टीचर है, कक्षा फाइव की पर्यावरण अध्ययन ई वी एस की क्या है कक्षा है, कि कक्षा में खोजपूर्ण प्रश्न पूछता है। भाई खोजपूर्ण क्वेश्चन पूछता है जिसमें कि आप समालोचनात्मक चिंतन, तर्क वितर्क करेंगे, इस माध्यम से क्वेश्चन पुटअप करते हैं जो ये रमेश टीचर है। तो इनमें से कौन सा उद्देश्य विद्यार्थियों के किस कौशल का डेवलप नहीं करेगा? प्रदर्शन कौशल है, अवलोकन है, रचनात्मक है, श्रवण कौशल है। अब देखो अगर हम खोजपूर्ण क्वेश्चन पूछते हैं अपने जो है क्लास में सभी स्टूडेंट्स हैं, टीचर और स्टूडेंट्स विचार विमर्श कर रहे हैं और क्वेश्चन पुटअप कर रहे हैं आपस में, तो सबसे मेन उद्देश्य तो यही होगा कि हम यहाँ पर सुनेंगे। भाई जब तक हम श्रवण कौशल नहीं होगा तो बताइए, अगर आप टीचर्स की भाषा को नहीं समझ पा रहे हैं कि टीचर से क्या क्वेश्चन कर रहे हैं, अगर आप उसे सुन ही नहीं पा रहे हैं तो फिर तो स्किल्स आप में कुछ भी डेवलप नहीं होगा। तो ये तो सबसे मेन है। अब ये मेन है, ये नहीं होगा क्योंकि सुनेंगे हम तभी तो उनके क्वेश्चन का आंसर देंगे। फिर क्या है रचनात्मक कौशल, ये भी नहीं होगा क्योंकि जब हम खोजपूर्ण प्रश्न टीचर्स हमसे पूछेंगे और हम उनका आंसर देने के लिए तर्क वितर्क करेंगे कि यहाँ पे क्या हो सकता है, इसका आंसर क्या होगा क्या नहीं होगा, अपने माध्यम से विचार विमर्श करते हैं, तर्क वितर्क करेंगे, अपने माइंड में क्वेश्चंस का आंसर खोजने की कोशिश करेंगे, तो ये क्या होगा, आपका रचनात्मक कौशल आप में जो है एक यहाँ पे कह सकते हैं कि अब सारी जो थिंकिंग है वो डेवलप होगी क्योंकि आप भिन्न भिन्न तरीके से क्वेश्चन का आंसर खोजने की कोशिश कर रहे हैं। बिल्कुल सही है। अवलोकन आप वहाँ पे जो है अवलोकन कर रहे हैं, बिल्कुल ये भी पॉइंट सही है, लेकिन ये भी नहीं होगा। सही क्या है, प्रदर्शन कौशल। देखो यहाँ पर आपस में वो मौखिक क्वेश्चन पुटअप कर रहे हैं, प्रदर्शन, कोई वो यहाँ पर आपको कुछ फिल्मी शो नहीं दिखा रहे हैं या फिर कुछ चित्र के माध्यम से कुछ नहीं दिखा रहे हैं, नहीं। जैसे भाई मैं हूँ यहाँ पे और मैं आपसे मौजबानी यहाँ पे मौखिक रूप से क्वेश्चन करूँ आपसे कि बताइए यहाँ पर कुछ भी क्वेश्चन है मेरा, मैं आपसे करूँ, तो यहाँ पर मैं आपको प्रदर्शन शो नहीं कर रही हूँ, क्वेश्चन पूछा है मैंने, समझे, तो बस आपको बताना है। तो इसी माध्यम से यहाँ पे प्रदर्शन कौशल डेवलप नहीं होगा, इसलिए ए ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। चलो समझ आ गया होगा। आगे देखो नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, ये भी बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। पर्यावरण अध्ययन में निम्नलिखित में से कौन से समस्या समाधान के गुण है? भाई पर्यावरण अध्ययन में इनमें से कौन से समस्या समाधान के गुण है? सर्जन है, चयन है। देखो भाषण और चित्रण, ई वी एस है भाई, क्या है पर्यावरण अध्ययन, ई वी एस है यहाँ पे, और पर्यावरण अध्ययन में कौन सा समस्या समाधान के गुण है। अब समस्या समाधान, देखो हमारे सामने कोई भी प्रॉब्लम्स है और हमें वो सॉल्व करनी है, तो सॉल्व करने के लिए सर्जन, सृजनात्मकता, थिंकिंग तो हमें अपनानी ही होगी। मान लो कि कोई भी क्वेश्चन है तो उसे हम किस किस तरीके से आ, सही कर सकते हैं और किस किस माध्यम से उसका हम आंसर खोज सकते हैं। तो यहाँ पर आपका आ, क्या है सर्जन यानी कि सृजनात्मक चिंतन आप में डेवलप होगा। बिल्कुल इससे रिलेटेड ही तो आप अपने जो है सम्स को यहाँ पे सॉल्व करेंगे।
और यहाँ पे जो है अलग अलग डायरेक्शन में आप उस क्वेश्चन के आंसर को खोजने की कोशिश करेंगे। तो बताइए यहाँ पे ये तो होगा ही, ये तो समस्या समाधान का एक गुण है, बिल्कुल है यहाँ पर। अच्छा, फिर है चयन, अब बी ऑप्शन। अब देखो हमारे माइंड में विचार विमर्श चल रहे हैं, अलग अलग तरीके से तर्क वितर्क हम कर रहे हैं। अब हम आ, किस तरीके से किस आ, सही डायरेक्शन की ओर बढ़ते हुए अपने एक जो है क्वेश्चन के आंसर का चयन करेंगे। तो बिल्कुल ये भी पॉसिबल है, जब आपके सामने कोई भी प्रॉब्लम है, आप उसे सॉल्व कर रहे हैं, तो आपको उसी माध्यम से उसका करेक्ट आंसर्स को भी चयन करना होता है, क्योंकि आपके माइंड में बहुत थॉट्स उस टाइम पे घूम रहे हैं कि मैं इस तरीके से करूँ या फिर उस तरीके से करूँ, ऐसे करूँ वैसे करूँ, किस डायरेक्शन में जो है मेरा सही यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर चयनित हो सकता है। तो ये भी बिल्कुल होगा यहाँ पर। लेकिन भाषण देखो, हम यहाँ पे बड़े बड़े लेक्चर्स दे रहे हैं या फिर इससे हमें कोई मतलब नहीं है, हम समस्या को सॉल्व कर रहे हैं भाई, कोई लेक्चर्स नहीं दे रहे हैं यहाँ पर। अपनी माइंड से अपने आ, जो है आ, यहाँ पे आ, किसी को बिना कुछ कहे अपने आप यहाँ पे कुछ तर्क वितर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, तो भाषण नहीं होगा, चित्रण। क्या चित्र देखकर हम अपने जो है क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे? मानो कि आपका क्वेश्चंस तो यहाँ पे प्रॉब्लम्स और किसी और अदर यहाँ पे टॉपिक्स पे है और आप यहाँ पे चित्र देख रहे हैं, क्या उससे सॉल्व होगा? नहीं होगा भाई। तो इसलिए यहाँ पे ए और बी सही होगा। अब यहाँ पे विकल्प चूज करना था, इसलिए ए और बी करेक्ट है, यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा। I hope समझ आ गया होगा। देखो आपको आगे चलो नेक्स्ट, एक ईवीएस शिक्षक के द्वारा प्रयुक्त होने वाली भाषा। देखो एक ईवीएस शिक्षक के द्वारा प्रयुक्त होने वाली भाषा औपचारिक एवं परिभाषा पर बल देने वाली, बिल्कुल कट कर दो। अगर किसी भी ऑप्शन में परिभाषाओं पर बल देना हो, सीटेट का हमेशा अमान्य होगा ऑप्शन। क्या होगा? सीटेट का हमेशा अमान्य होगा, हमेशा निगेटिव निगेटिव पॉइंट्स हैं, इसलिए परिभाषाओं पर ही डिपेंड नहीं रहना है, परिभाषाओं पर ही बल नहीं देना है। बच्चों के लिए कठिन होनी चाहिए ताकि वे समझ न पाए। बताइए, क्या आप एक ईवीएस के टीचर होने के नाते प्रयुक्त होने वाली भाषा लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं, क्या आपके लिए, क्या बच्चों के लिए आप उसे हार्ड बनाएंगे, कठिन होनी चाहिए? तो ये भी चीज़ क्या हुई, गलत हुई। कभी भी सीटेट कठिन चीज़ों को मान्य नहीं देगा ताकि वे समझ ही ना पाए कैसे टीचर हैं आप। अपने बच्चों से क्या अपेक्षा करते हैं कि उन्हें हम हार्ड वर्क दें जिसे वो समझ ही ना पाए, गलत होगा। प्राविधिक प्रकृति की होनी चाहिए। प्राविधिक एक कहते हैं ना कि काफ़ी नकल वकल के थ्रू होनी चाहिए आ, या फिर काफ़ी कठोर तरीके से जिसे आप समझ ही नहीं पाए।
तो नहीं, जबकि कैसी होनी चाहिए, बच्चों की दैनिक रोज़मर्रा की भाषा से संबंधित होनी चाहिए। अगर आप एक टीचर हैं, एक टीचर होकर आप बच्चे को ईवीएस का कोई भी टॉपिक पाठ्य पुस्तक पढ़ा रहे हैं तो उसमें जो भाषा है बच्चे की मातृभाषा से जुड़ी हुई होनी चाहिए, उससे रिलेटेड होनी चाहिए, बच्चा किस माध्यम से सीख रहा है उसके बेस पर होनी चाहिए, और बच्चे की दैनिक रोज़मर्रा की भाषा क्या है उससे ही रिलेटेड होनी चाहिए। भाई बच्चा जो अपनी भाषा यूज़ करता है, जो उसकी क्षेत्रीय भाषा है, उसी के माध्यम से आपको शिक्षा प्रोवाइड करानी है। यहाँ पर कोई अपना माध्यम नहीं ठोकना है। ये मत सोचना कि मैं यहाँ पर जो है लंदन से आया हूँ तो मैं उसी माध्यम से पढ़ाऊँगा, या फिर मैं गुजरात से आया हूँ तो उसी माध्यम से पढ़ाऊँगा। नहीं, आप बच्चे की मातृभाषा में ही पढ़ाएंगे और उसको इम्पोर्टेंस भी देंगे। तो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, आकर्षक एवं प्रासंगिक अनुदेशात्मक सामग्री का उपयोग सहायक है क्योंकि में देखो आकर्षक एवं प्रासंगिक अनुदेशात्मक सामग्री, देखो आ, कुछ सामग्री ऐसी होती है कि आकर्षक अट्रैक्टिव करने वाली बच्चों को, जैसे श्याम पट है, आप श्याम पट पर कुछ भी पढ़ा रहे हैं तो लिखकर पढ़ाइए, चित्र के माध्यम से दिखा दिखा कर पढ़ाइए, उससे क्या होगा, उनका इंट्रैक्शन बढ़ेगा एंड वो उसकी तरफ आकर्षक होंगे। आकर्षक सामग्री होनी चाहिए, इस तरह से पढ़ाइए। तो आ, क्या करते हैं ये सभी ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय करें, अधिगम को अधिक अर्थपूर्ण बनाने में। देखो ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं होंगे कि शिक्षकों को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सहायता, भाई टीचर्स को शिक्षण अधिगम में सहायता नहीं करता है। अगर बच्चे होते हैं कि विद्यार्थियों को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सहायता करता है, ठीक होता, विद्यार्थियों का ध्यान आकर्षित करता है, नहीं। जब हम यहाँ पर आकर्षक एक बहुत ही बेहतरीन जो है सामग्री होती है और उसके माध्यम से पढ़ाते हैं, एकदम अट्रैक्टिव करने वाली होती है, आकर्षक होती है, जिससे कि बच्चों में एकदम रुचि कल्पना जागृत करते हैं। इस माध्यम से अगर हम इस तरह की सामग्री का यूज़ कर करके बच्चों को पढ़ाते हैं तो उससे क्या होता है, उससे सभी ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय करें। क्या करें, बच्चे के जितने भी ज्ञान, अब देखो आँख है, आँख से देखेगा आकर्षक होगा, कानों से फील करेगा और यहाँ पे जो है सारी चीज़ों से वो जो है सोचने की कोशिश करेगा यहाँ पर, समझे आप। तो सही आंसर क्या होगा आपका, ए होगा। जब आप इस तरह से आकर्षक चीज़ों को आकर्षक सामग्री के थ्रू बेस पर यहाँ पर अपनी जो है एक अनुदेशात्मक सामग्री शिक्षा जो भी है प्रोवाइड करा रहे हैं, उसका सही आंसर होगा सभी ज्ञानेंद्रियों को एक्टिव करेंगे आप बच्चे की, ठीक है। चलो नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है। ईवीएस के शिक्षण में न्यूनतम महत्वपूर्ण क्रियाकलाप की पहचान कीजिए। न्यूनतम जो कि इनमें सबसे कम महत्वपूर्ण है। अब चार ऑप्शन ही आपके सामने, इन चार ऑप्शन में जो सा कम महत्वपूर्ण है वो चूज करना है। ईवीएस के शिक्षण में न्यूनतम महत्वपूर्ण क्रियाकलाप की पहचान कीजिए। निगेटिव क्वेश्चन पूछा है तो निगेटिव ऑप्शन चूज करना होगा। चलो विद्यार्थियों से परिचर्चा, बिल्कुल जब हम जो है विद्यार्थियों से परिचर्चा करेंगे, विचार विमर्श करेंगे, उनके साथ में क्वेश्चन पुटअप करेंगे तो वो तो बहुत ही बेहतरीन है, रुचिपूर्ण होगा, कल्पनाशीलता होगा, एकदम बेहतरीन होगा यहाँ पर, बिल्कुल, तो ये गलत नहीं होगा।
फिर है यहाँ पर कार्य पत्रों पर चित्र और रूपरेखा को बनाना। तो बिल्कुल यहाँ पर ये भी पॉइंट सही होगा। देखो कार्य पत्रों पर चित्र और रूपरेखा को बनाना, मानो कि आप ईवीएस पढ़ा रहे हैं तो ईवीएस में आप यहाँ पे जानवर का टॉपिक पढ़ा रहे हैं या फिर आप जो है किसी भी बेस के थ्रू टॉपिक पढ़ा रहे हैं, तो बिल्कुल यहाँ पर आप जो है श्याम पट पर बढ़िया से चित्र वित्र बना कर दिखाइए, उनकी रूपरेखा बना कर दिखाइए बच्चे को, इससे बच्चा समझे भी और उसके सही से समझ भी आए। बिल्कुल होगा ये भी, क्या नहीं होगा। विद्यार्थियों को बाहर प्रकृति की सैर पर ले जाना बिल्कुल सही बात है। आप विद्यार्थियों को बाहर के क्षेत्र भ्रमण क्षेत्र भ्रमण पर लेकर जा रहे हैं और उस माध्यम से बच्चा जो है सही तरीके से एक्टिव भी होगा और रुचि भी आएगी, कल्पनाशीलता भी बढ़ेगी उसमें, बेहतरीन तरीके से चीज़ों को सीखेगा भी। लेकिन क्या नहीं होना चाहिए यहाँ पर, ये हमें चूज़ करना है। तो क्या नहीं होना चाहिए, अवज्ञाकारी विद्यार्थियों को सजा देना। आप एक टीचर में नहीं हो सकते कि बच्चों के साथ में मारपीट करेंगे, उन्हें धमकाएंगे, फटकारेंगे, उन्हें ललकारेंगे, ये क्या होगा, गलत होगा। बच्चे को सज़ा नहीं देनी है। आप ये बेहतरीन टीचर नहीं है। अगर आप ईवीएस के शिक्षण में बच्चे को शिक्षण गतिविधि करा रहे हैं तो कोई उसे मारपीट कर, धमका कर, आप उसे फटकार कर नहीं शिक्षा देंगे यहाँ पर, बिल्कुल गलत होगा। बल्कि उसकी रियल लाइफ से जोड़ने की कोशिश करेंगे, बाहर की दुनिया से जोड़ने की कोशिश करेंगे, अलग अलग कार्यपत्र रूपरेखा तैयार करेंगे उसके लिए और यहाँ पर परिचर्चा करेंगे उसके साथ में। लेकिन सज़ा आप नहीं देंगे, सज़ा वर्ड हमेशा क्या होगा, गलत होगा। चलो भाई नेक्स्ट, निम्नलिखित में से पर्यावरण अध्ययन पुस्तक में पहेलियों को सम्मिलित करने के उद्देश्य को पहचानिए। देखो ईवीएस पुस्तक में पहेली, जब हम ईवीएस की बुक्स पढ़ा रहे हैं तो उसमें पहेली, कहानी, स्टोरीज के माध्यम से सम्मिलित करने के उद्देश्य को पहचानिए। विद्यार्थियों के मन को भ्रमित करता है। देखो जब हम ईवीएस का टॉपिक पढ़ा रहे होते हैं और हम ईवीएस के टॉपिक को पोएम्स या फिर स्टोरीज़ या फिर यहाँ पर हम अच्छी अच्छी कहानी या फिर जो है यहाँ पर हम कहें पहेलियों के माध्यम से अगर पढ़ाने की कोशिश करेंगे बच्चे को, तो क्या बच्चे का मन भ्रमित होगा? गलत भाई, बच्चे का मन भ्रमित नहीं होगा, बल्कि बच्चे का मन प्रफुल्लित हो जाएगा, बड़ा ही आनंद आएगा उसको ऐसे पढ़ने में जब आप इस तरह से मज़े के थ्रू आप उसे पढ़ाएंगे। गलत हुआ। विद्यार्थियों में तर्क क्षमता विकसित करता है। चलो देखते हैं, विद्यार्थी के मन को भ्रमित करना और स्वयं आनंद। क्या एक टीचर विद्यार्थी के मन को तो भ्रमित करेगा ऐसे जब पहेलियों के माध्यम से पढ़ाएगा और खुद आनंद लेगा, वाह वाह भाई मुझे तो बड़ा इंजॉय आ रहा है। क्या एक टीचर ये कहेगा कि मुझे बड़ा आनंद आ रहा है इस तरह से पढ़ाने में? आपके आनंद से कोई लेना देना नहीं है, लेना देना है तो बच्चे के आनंद से है। यहाँ पर आप बच्चे को कह रहे हैं कि यहाँ पे विद्यार्थी के मन को भ्रमित करेगा और मैं यहाँ पर बढ़िया एंजॉय लेके पढ़ाऊँगा, गलत होगा भाई। क्या होगा? गलत होगा। विद्यार्थियों को खेल खिलाना, चलो है तो ये भी सही, लेकिन इतना बेटर नहीं है। सो सही क्या होगा? देखो विद्यार्थियों में तर्क क्षमता डेवलप करना, जी हाँ बिल्कुल बी ऑप्शन बिल्कुल पॉजिटिव एंड करेक्ट होगा। जब हम ईवीएस पुस्तक में जब हम ईवीएस के यहाँ पे टॉपिक्स पढ़ा रहे होते हैं और उन टॉपिक्स को अच्छी अच्छी स्टोरीज, पोएम्स, कहानी के थ्रू जोड़ने की कोशिश करते हैं और उसके रियल लाइफ से जोड़ने की कोशिश करते हैं, उस माध्यम से अगर हम पढ़ाने की कोशिश करते हैं तो बच्चे की तर्क जो क्षमता है क्या होती है, डेवलप होती है और उसे पढ़ने में काफ़ी आनंद आता है, कल्पनाशील यहाँ पर वो रहता है। सो बेहतरीन ऑप्शन ऑप्शन बी होगा। आगे देखो नेक्स्ट, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण अधिगम में विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना अत्यधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि ये प्रश्न संकेतक है। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण अधिगम में विद्यार्थियों के द्वारा क्वेश्चन पुटअप करना अत्यधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि ये प्रश्न संकेतक है। विद्यार्थियों की जिज्ञासा को बढ़ाने में, विद्यार्थियों की समझ में अंतर के या फिर शिक्षक की क्षमता के। भाई मैंने कहा है आपको, अगर टीचर्स की बात होती है कि टीचर्स आनंद ले रहा है, टीचर्स का मन प्रफुल्लित हो रहा है, टीचर्स की क्षमता के अकॉर्डिंग, भाई टीचर्स से मतलब नहीं, हम ज्ञान किससे लेने आए हैं, टीचर्स से, तो फिर टीचर्स की क्षमता के अकॉर्डिंग क्यों यहाँ पर, अगर यहाँ पे विद्यार्थी की क्षमता के थ्रू होता तो बिल्कुल ये ऑप्शन आपका करेक्ट होता। अब ये यहाँ पे कह दिया शिक्षक की क्षमता है, हमें शिक्षक के कोई मतलब नहीं है, टीचर्स हमें पढ़ा रहे हैं, हमारा कल्याण कर रहे हैं, न कि हम यहाँ पे टीचर्स लोगों का कल्याण कर रहे हैं। नहीं भाई, टीचर्स हमारा कल्याण कर रहे हैं, वो अपना खुद का कल्याण नहीं कर रहे हैं। उनका तो कल्याण हो चुका है तभी तो वो टीचर्स बन गए। अगर उनकी क्षमता नहीं होती इस कैटेगरी में आने की, क्या वो टीचर्स बन पाते? नहीं बन पाते। तो यहाँ पर जब हम ईवीएस शिक्षण गतिविधि चल रही है और यहाँ पे बच्चों से क्वेश्चन पुटअप कर रहे हैं, प्रश्न पूछ रहे हैं, तो वो किस लिए इंपॉर्टेंस होगा? बिल्कुल यहाँ पे जो है बच्चों में जिज्ञासा उत्पन्न होगी। क्या होगी? जिज्ञासा, कल्पना उत्पन्न होगी, ये तो होगी ही, और समझ में अंतर भी आएगा, डिफरेंस भी होगा। यहाँ पर देखो जब हम अलग अलग विचार विमर्श कर रहे हैं, अलग अलग क्वेश्चन पुटअप कर रहे हैं, तो अलग अलग अधिगम कर रहे हैं, अलग अलग ज्ञान सीख रहे हैं, अपनी ज्ञानेंद्रिय को एक्टिव कर रहे हैं, हम सक्रिय रूप से सीखने की कोशिश कर रहे हैं, तो बेटर होगा। सो सही आंसर ऑप्शन ए और बी होगा, यानी कि ऑप्शन ए। भाई टीचर्स की क्षमता से कोई मतलब नहीं है। ओके, चलिए गलत कथन का चयन कीजिए। भाई यहाँ पर आपको गलत कथन का चयन करना है। देखो ईवीएस एक अंतः विषयक विषय है। ईवीएस के बारे में हम ईवीएस पढ़ रहे हैं तो ईवीएस के बारे में बताना है। देखो यहाँ पर गलत कथन का चूज करना है। यहाँ पर है कि ईवीएस एक अंतः क्या है, विषय है। बिल्कुल सही बात है। जो विषय क्या है, ईवीएस है एक क्या है, डिफरेंट विषय है और इसमें बहुत सी चीज़ें जुड़ी हुई है। देखो आपकी इसमें जो है ईवीएस के अंतर्गत हम बात करें, आपका पूरा भूगोल है, आपका ईवीएस पर्यावरण है, आपका पूरा ब्रह्मांड है, मानव जनजाति जीव जंतु, आपका पर्यावरण ब्रह्मांड, सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड है, आसपास का पूरा वातावरण इसमें इंक्लूड है। तो इसलिए क्या है, ये विषय एक अंतः विषयक है, समझे, सही होगा। ईवीएस पढ़ना पढ़ाना स्थानीय संसाधनों के माध्यम से होना चाहिए। यहाँ पर देखो कहा है ईवीएस पढ़ना पढ़ाना स्थानीय संसाधनों के, बिल्कुल सही बात है। जब आप ईवीएस पढ़ा रहे हैं, ईवीएस पढ़ाते वक्त आपके पास में सारे संसाधन उपलब्ध होने चाहिए, अच्छी अच्छी सामग्री होनी चाहिए। मानो हम यहाँ पे क्षेत्र भ्रमण का टॉपिक जो है पढ़ा रहे हैं कुछ भी यहाँ पे इस माध्यम से, तो हमें मानो कि हम यहाँ पे ई वी एस में यात्रा टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो यात्रा ट्रेवल तो, तो यानी कि क्षेत्र भ्रमण से हम उसे जोड़ने की कोशिश करेंगे। जानवर का टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो क्षेत्र भ्रमण पर लेके जाएंगे, यानी कि भिन्न भिन्न प्रकार से स्थानीय संसाधन के माध्यम से जुड़ाव होना चाहिए, बिल्कुल करेक्ट होगा। पर्यावरण अध्ययन को भाषा के माध्यम से सीखा जाना। देखो पर्यावरण जो अध्ययन उसे भाषा के माध्यम से बिल्कुल, और वो भी बच्चे की क्या मातृभाषा के आधार पर ही सीखा जाना चाहिए। तो यहाँ पर ये भी पॉइंट्स क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। देखो जो पर्यावरण अध्ययन है उसे भाषा के आधार पर सीखा जाना चाहिए, ये नहीं कि आप उसे उसे किताबी लैंग्वेज से सीखें, नहीं, बच्चे की रियल लाइफ से जोड़ने की कोशिश करेंगे और यहाँ पर बच्चे की जो है एक रियलिटी उसकी वास्तविक जीवन के थ्रू ही पढ़ाने की कोशिश करेंगे तो बेटर होगा। लेकिन ई वी एस मुख्यतः जैव विविधता के अध्ययन से जुड़ी है, ये सी ऑप्शन क्या है, गलत होगा। क्यों होगा? क्योंकि ई वी एस मुख्यतः मुख्यतः दे दिया, मुख्य मतलब मेन, कि भाई जो ई वी एस है ना मेन रूप से सिर्फ और सिर्फ वो जैव विविधता से जुड़ी है। बताइए भाई, देखो जैव विविधता से जुड़ी है लेकिन सिर्फ और सिर्फ मेन नहीं, जो ई वी एस है ना, ई वी एस है जो आपका पूरा पर्यावरण, पूरा ब्रह्मांड, आसमान में जो भी सारी चीज़ें हैं, सभी चीज़ें ई वी एस से, भूगोल जितना भी है सब ई वी एस से जुड़ा हुआ है। साथ ही साथ में आपके आसपास का पूरा वातावरण, मानव जाति, जनजाति, रहन सहन, खाना पीना सब कुछ आपका, और प्लस जैव विविधता, जीव जंतु, सारी चीज़ें आपकी ई वी एस से जुड़ी है, न कि सिर्फ और सिर्फ मेन जैव विविधता। एक एक पॉइंट्स को पकड़ो, अगर आपने एक एक पॉइंट्स पकड़ने से स्टार्ट कर दिया ना तो मानो कि कोई भी आपका क्वेश्चन गलत नहीं कर सकता। लेकिन आप यहाँ पर कंफ्यूज भी हो सकते थे। क्यों हो सकते थे? क्योंकि आपको पता है कि जैव विविधता के अध्ययन से भी जुड़ी हुई है ई वी एस, लेकिन मुख्यतः वर्ड आपने नहीं पढ़ा। मुख्यतः का मतलब क्या होता है कि मेन इसी पर फोकस है और बाकी की यहाँ पे जो है कोई आ, किसी अध्ययन से नहीं जुड़ा हुआ है, बल्कि क्या है, ये गलत है, इसका जुड़ाव तो पूरे ब्रह्मांड से है, चारों ओर तरफ आपका फैला जो वातावरण है उससे है, इसलिए सी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखो, एक पर्यावरण अध्ययन शिक्षक होने के नाते आप अपनी कक्षा के औसत छात्रों के लिए क्या करेंगे? देखो एक पर्यावरण अध्ययन शिक्षक होने के नाते आप अपनी कक्षा के औसत छात्रों के लिए क्या करेंगे? उन्हें कई बार अवधारणा लिखने के लिए देंगे? नहीं, गलत होगा। उन्हें पहली पंक्ति में बैठाकर लगातार मार्गदर्शन करेंगे। उनके कमजोर पक्षों को ढूंढना एवं सुधारने के लिए समाधान खोजना एवं लागू करना। उनको अतिरिक्त कार्य घर में अभ्यास देने के लिए देना, गलत। एक पर्यावरण अध्ययन में शिक्षक होने के नाते आप अपनी कक्षा के औसत छात्रों के लिए क्या करेंगे?
देखो कुछ यहाँ पे स्टूडेंट्स है, औसत छात्र हैं, तो मानो कि कुछ इस तरह के स्टूडेंट्स होते हैं थोड़ा कम लेवल के, जिसका I Q level थोड़ा आ, क्या होता है यहाँ पे डाउन होता है, सामान्य लेवल होता है जिन स्टूडेंट्स का। सो इस तरह के स्टूडेंट्स के साथ में आप किस तरह का बिहेवियर करना पसंद करेंगे? क्या उन्हें कई बार अवधारणा लिखने के लिए देंगे? क्या कहेंगे कि रट लो रट लो भाई रट लो, अभ्यास कर लो, नहीं हो रहा है तो लिख लो, दोबारा ऐसे कर लो वैसे कर लो, गलत हो गया। क्या आप उन्हें पहली पंक्ति में बैठाकर लगातार उनका मार्गदर्शन करेंगे? नहीं भाई, तुम्हारे पास में और भी बच्चे हैं और सभी बच्चों को जो है तुम इक्वल रूप से देखेंगे, ये तो नहीं कि तुम उस पर ही फोकस करेंगे, गलत हुआ। उनको अतिरिक्त कार्य घर में अभ्यास करने के लिए, देखो यहाँ पर आप उन्हें ज़्यादा और जितना वर्क देंगे उतना ही वो कंफ्यूज होगा अपने माइंड से और उतना पढ़ने की कोशिश नहीं करेगा, उतना ही क्या होगा, कमज़ोर होता जाएगा। यहाँ पर सही क्या होगा, उसको क्या प्रॉब्लम है, उसकी कमजोरियों को ढूंढो ना और यहाँ पर सुधारने के लिए समाधान खोजो और उसे लागू करो। भाई जो ये औसत छात्र के स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे जो थोड़ा मीडियम टाइप के हैं, समझ नहीं पाते, उन्हें क्या त्रुटि है, उनकी समस्या, उनका क्या कमज़ोर पक्ष है, उसकी पहचान करो और फिर उसका निदान करो, सुधारने की कोशिश करो और उसे खोजपूर्ण माध्यम से उस पर लागू करो। तो सी ऑप्शन क्या होगा, बेटर होगा। चलिए समझ आ गया होगा। पर्यावरण अध्ययन शिक्षा के क्षेत्र में संबंधित है। पर्यावरण जो अध्ययन है शिक्षा के किस क्षेत्र में सम्मिलित है? औपचारिक शिक्षा, अनौपचारिक, विद्यालय, औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा। तो पर्यावरण अध्ययन शिक्षा के किस क्षेत्र में संबंधित? देखो केवल और केवल औपचारिक में नहीं, अनौपचारिक में भी, विद्यालय में नहीं, बल्कि क्या औपचारिक और अनौपचारिक। औपचारिक आपका इसमें आ जाएगा विद्यालय, इसमें सेकेंडरी जितनी भी चीज़ें ना, इसमें विद्यालय, मीडिया, समाज, सब कुछ। अनौपचारिक में आपका परिवार। तो बताइए जो पर्यावरण अध्ययन है वो आपके यहाँ पे परिवार और वही साथ ही साथ में विद्यालय, मीडिया, जो भी आपके सामाजिक लेवल सब कुछ है, ये सेकेंडरी तौर पर फर्स्ट और सेकेंडरी दोनों चीज़ों से संबंधित है। क्योंकि E V S E V S जब आप यहाँ पे बच्चे को देखो वन से फाइव तक की अगर बात करें तो थर्ड और फाइव की क्लास में जो ई वी एस है ना आपका, ई वी एस जो एन सी ई आर टी है यहाँ पर, उसमें आपकी जो है थीम पर ही आधारित है। तो वो जो थीम है आपकी, वो थीम आपकी छः जुड़ी हुई है आपके घर परिवार से ही। तो बिल्कुल ये तो होगा ही, क्यों नहीं होगा। तो औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा दोनों क्या है, मान्य है। समझ आया? सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट, विद्यार्थियों में अवधारणात्मक समझ तब अच्छी होती है जब शिक्षक जोर डालते हैं संवाद पर, लिखित एवं मौखिक परीक्षा पर, पाठ्य पुस्तक पर, प्रतिस्पर्धा पर। देखो विद्यार्थियों में अवधारणात्मक समझ तब बेटर होती है जब शिक्षक किस पर जोर डालते हैं। क्या आप बस लिखित और मौखिक परीक्षा ले लो, आपकी एग्जाम्स करवा लो आपसे, क्या उस माध्यम से जो है आप बेहतरीन तरीके से समझ सकते हैं चीज़ों को। नहीं, ये तो एक रट्टा फिक्शन तौर हुआ कि बस लिखित और मौखिक परीक्षा ले लो। परीक्षा तो तभी लोगे आप जब आपने बच्चे को परीक्षा के लेवल तक बनाया है। पाठ्य पुस्तकों पर डिपेंड होना, प्रतिस्पर्धा नहीं, बल्कि विद्यार्थियों में अवधारणात्मक समझ तब अच्छी होती है जब शिक्षक जोर डालते हैं संवाद पर। जब टीचर्स यहाँ पर ई वी एस पढ़ा रहे हैं, फिर कुछ भी कर रहे हैं, जब अपने सभी स्टूडेंट्स के साथ में संवाद, तर्क वितर्क, विचार विमर्श, संप्रेक्षण चल रहा है, मौखिक रूप से या लिखित रूप से, वो बेटर होगा। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ एग्जाम बेस्ड नहीं होगा, पाठ्य पुस्तक बेस्ड नहीं होगा, प्रतिस्पर्धा बेस्ड नहीं होगा, किस बेस्ड होगा? संवाद पर, जिसमें कि आपके थॉट्स का भी क्या होगा, डेवलप होगा, आप में बहुत सारी स्किल्स डेवलप होगी। तो सही आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, उपाख्यानात्मक अभिलेख में इनमें से क्या नहीं होना चाहिए? देखो उपाख्यानात्मक अभिलेख में क्या नहीं होना चाहिए? समस्या पर केंद्रित होना, निर्णायक होना, बच्चों की ताकत और कमजोरियों को पहचानना, बच्चों की रुचि और जिज्ञासा को पहचानना, तो सही युग्म चूज करना है। ध्यान दीजिए, उपाख्यात्मक अभिलेख है तो इसमें से क्या नहीं होना चाहिए। देखो बच्चों की ताकत और कमजोरियों को पहचानना, बिल्कुल ये होता है भाई कहाँ पर बच्चे को क्या प्रॉब्लम्स है, क्या नहीं है, क्या कमजोरी है, इस चीज़ को पहचानना। बच्चों की रुचि और जिज्ञासा को भी पहचानना, क्या बच्चा जो हम पढ़ा रहे हैं इस चीज़ में रुचि ले रहा है कि नहीं ले रहा है, क्या उसे पढ़ने में मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्या वो जिज्ञासु भी है कि नहीं, क्या वो कल्पनाशील है कि नहीं, बिल्कुल इसकी पहचान करता है। लेकिन जो उपाख्यानात्मक अभिलेख है ना, ये सिर्फ और सिर्फ प्रॉब्लम्स पर क्या होता है, केंद्रित नहीं होता। समस्या पर केंद्रित होना या फिर निर्णायक होना ये नहीं होता, इसलिए ए और जो बी ऑप्शन है ना, ये यहाँ पर क्या हो गया, देखो उपाख्यानात्मक अभिलेख के बेस पर बात कर रहे हैं, ये यहाँ पर आपका पेडागोगी का क्वेश्चन नहीं है, ये है उपाख्यानात्मक अभिलेख से रिलेटेड, इसलिए सही आंसर ऑप्शन ए और बी यहाँ पर, यानी कि ऑप्शन ए होगा। उपाख्यानात्मक अभिलेख लिखा हुआ जो भी है उस पर सिर्फ और सिर्फ समस्या पर केंद्रित होना ये नहीं है, और निर्णायक होना, बस एक दूसरे को भाषण देते रहना इस इस टाइप से नहीं, बल्कि स्टूडेंट्स के प्रति पहचान करना, उसकी कमजोरियों की और उसकी रुचियों की कल्पनाशीलता का पता लगाना ये होता है। चलिए नेक्स्ट, एक ई वी एस की कक्षा में एक शिक्षक चर्चा करता है कि घर की मक्खियां बीमारियां फैलाती है। चर्चा के लिए सबसे उपयुक्त सीखने का क्या संसाधन होगा? देखो ई वी एस की कक्षा में एक टीचर से यह चर्चा करता है कि जो घर की मक्खियां होती है वो क्या फैलाती है, बीमारियां फैलाती है। तो चर्चा के लिए सबसे उपयुक्त सीखने का क्या यहाँ पे संसाधन होगा? फ्लैश कार्ड्स दिखाएंगे, स्लोगन्स दिखाएंगे, posters posters slogans, flash card, ये इतने बेटर नहीं, बल्कि क्या है अखबार। क्योंकि मानकर चलो आप अखबार जो है अक्सर करीब और करीब अक्सर अखबार सबके घर पे आता है, न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर आता है कि नहीं आता है? मॉर्निंग में देके जाते हैं, लो भाई दो रुपये का तुम्हारे पास में आ चुका है, ठीक है। तो जो अखबार होता है आपका यहाँ पर आपकी रियल लाइफ से, आपकी वास्तविक जीवन से जोड़ने का एक बहुत ही बेहतरीन नज़रिया होता है। तो अखबार से जो है पेपर कटिंग करते हैं और अखबार से पेपर कटिंग करके मक्खियाँ, देखो मक्खियों के बीमारियों के बारे में पॉइंट्स वहाँ पर आ, क्या है अखबार में, आप न्यूज़पेपर में वहाँ पे जो है लिखो, लिखवाओ उनसे, मीडिया वालों से, और फिर उनकी कटिंग करो। कटिंग करके फिर आप स्कूल्स में आकर के टीचर्स होने के नाते अपने स्टूडेंट्स को दिखाओ। तो अखबार के माध्यम से आप बेहतरीन तरीके से बच्चों को सिखा सकते हैं कि देखो मक्खियों से, पोस्टर्स आपके सामने ऐसे एक बार है कि देखो मक्खियों से बीमारियाँ किस तरह से फैलती है, क्या होता है क्या नहीं होता है, कौन कौन सी बीमारी होती है, है ना, किस तरीके से आप जो है आप में बीमारी हो सकती है, क्या नहीं हो सकती है। आप देखो कि ये मक्खी है गंदी चीज़ पे पे बैठती है, फिर आप कुछ खाते हैं आपके खाने में बैठती है, वो आप खाते हैं आपके आपके अंदर जाता है, फिर बीमारी होती है। इस तरह के जो है आप इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे यूज़ करो बच्चे के साथ में, तो बिल्कुल अखबार सही होगा। नेक्स्ट, खेल खेल में पाठ पढ़ाते हुए सरिता विद्यार्थियों को खेल के मैदान में ले जाती है और उन्हें अलग अलग दिनों में विभिन्न खेल खिलाती है। मीनू उसी पाठ को अलग अलग खेलों के चित्र कार्ड को दिखाकर विद्यार्थियों को पढ़ाती है। तो विद्यार्थियों को अधिकतम शामिल करने में कौन ज़्यादा प्रभावी रणनीति का यूज कर रही है? सरिता है, मीनू है, परिस्थिति पर निर्भर करता है दोनों, सरिता और मीनू। देखो यहाँ पर दो मैम हैं, एक का नाम है सरिता और भाई एक का नाम है यहाँ पर क्या, हम मीनू। देखो एक तो है सरिता मैम, एक है मीनू मैम, दो मैम हैं। इन दो मैम में से यहाँ पर जो है कौन अपने बच्चों को अलग अलग तरीके से पढ़ा रही है और बेहतरीन तरीके से। देखो जो सरिता मैम है ये तो अपने विद्यार्थियों को खेल के मैदान में खेल खेल में, देखो टॉपिक क्या है, खेल खेल, खेल खेलना, ये टॉपिक पढ़ा रही है इस तरह से। तो खेल खेल में पाठ पढ़ाते हुए सरिता विद्यार्थियों को खेल के मैदान में लेके जाती है और उन्हें अलग अलग दिनों में विभिन्न खेल खिलाती है। तो देखो कि यहाँ पे बच्चा अगर खेल के माध्यम से सीखेगा तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस लेगा, यहाँ पर ज़्यादा रुचि पैदा होगी उसमें, ज़्यादा आनंद आएगा उसे और ज़्यादा उसका डेवलप होगा। या फिर जो मीनू है उसी पार्ट को देखो, जो पार्ट सरिता पढ़ा रही है, सरिता जो है किस तरीके से पढ़ा रही है, किस माध्यम से पढ़ा रही है, वो सरिता का तरीका है। यहीं पर मीनू जो है उसी पार्ट को, वही सेम पार्ट है, अलग अलग खेलों के चित्र कार्ड को दिखाकर, वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ चित्र कार्ड दिखा रही है कि देखो मैं जो भी पढ़ा रही हूँ उसके चित्र कार्ड है, इस माध्यम से समझाने की कोशिश कर रही है, पढ़ाती है। तो इनमें से सबसे ज़्यादा प्रभावी रणनीति का यूज़ कौन से टीचर कर रही है? तो भाई यहाँ पर देखो खेल चित्र अगर आप दिखा रहे हैं, टॉपिक्स पढ़ाते हुए चित्र अगर आप दिखा रहे हैं तो वो भी इम्पोर्टेंस, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंस क्या होगा जब एक टीचर सरिता मैम अलग अलग दिनों में अलग अलग भिन्न भिन्न खेल खिलाती है उसी टॉपिक के आधार पर, तो बताइए सबसे बेस्ट क्या होगा। और बच्चे को तो वैसे भी अपनी जो है रूम से निकलने की ज़्यादा क्या रहती है, बहुत ही भागा दौड़ रहती है, सोचते हैं कि कब हम अपनी कक्षा से निकले और बाहर जाके खेले कूदे मस्ती करें मज़ा लें। तो सबसे बेहतरीन क्या कर रही है, ये कर रही है सरिता मैम। जब बच्चों को खेल के मैदान में लेके जाएगी और वहाँ पर ले जाकर ले जाकर के उन्हें और पूरे जो भी एक वीक है, यहाँ पे वन वीक है, वन वीक के अलग अलग डेज में अलग अलग खेल के माध्यम से जब उन्हें सिखाने की कोशिश करेगी तो बताइए सबसे बेटर आनंदित वो कब होंगे, तभी तो होंगे यहाँ पर। तो कौन पढ़ा रही है सबसे बेटर तरीके से? सरिता मैम। कौन पढ़ा रही है? सरिता मैम सबसे बेटर तरीके से पढ़ा रही है बच्चों को, समझे? चलो, और भाई जैसा आप सब जानते हैं कि हमारे सिर्फ और सिर्फ एक सेशन में फिफ्टीन ही क्वेश्चन रहते हैं। सो आप हमें बताइए कि आपको ये फिफ्टीन क्वेश्चन कैसे लगे, I hope better लगे होंगे। देखो सेशन अच्छा लगा है तो सेशन को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स लोगों में। और हाँ, सब्सक्राइब आप कर सकते हैं सभी Examination Hub ये लोगों, इसको सब्सक्राइब कर लेना। ये मेरा नंबर दिया हुआ है यहाँ पे, व्हाट्सएप नंबर है। कोई भी आपका यहाँ पे जो है कोई भी डाउट्स है आपको, कोई भी क्वेरी है, कोई भी प्रॉब्लम्स है, सो आप मुझे मैसेज करके बता देना। ये Examination Hub ऐसे ये टेलीग्राम लिंक है, यहाँ पर आपको pdf प्रोवाइड हो जाएगी, इसको ज्वाइन कर लेना। तो चलिए फिर फ्रेंड्स, अब यहीं पर हम अपनी वाणी को विराम देते हैं और भाई मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। और अगर हमसे कोई भी गलती हुई तो प्लीज़ हम आपसे माफ़ी मांगते हैं। और यहाँ पे जो है अब हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। सो, तब तक के लिए so thanks for watching, keep study and bye bye, take care.